Welcome you all once again, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो ये जो आपका लेक्चर है हम लेकर आए हैं metal ligand bonding in transition metal complexes. जैसा कि आपको पता है ये रनिंग में टॉपिक चल रहा है हमारा, metal ligand bonding in transition metal complexes. ये हमारी यूनिट सेकंड का टॉपिक है, ठीक है। एक यूनिट सेकंड के अंदर दो चैप्टर्स हैं, तो ये पहला चैप्टर है जो हम कवर कर रहे हैं। और हम जो भी यूनिट कवर करेंगे, जस्ट बिकॉज टाइम नहीं है हमारे पास बहुत ज़्यादा, तो हम दोनों चैप्टरों को कवर नहीं कर पाएंगे दोनों यूनिट इस यूनिट के, तो हम इसी एक चैप्टर को कवर कर पाएंगे। और वैसे भी आपके पास तो चॉइस रहती है क्वेश्चन करने की, चाहे तो आप इस चैप्टर से अटैम्प्ट कीजिए या फिर नेक्स्ट चैप्टर से। तो ये वाला चैप्टर ऑलमोस्ट खत्म होने को है। हमने यहाँ पर क्या क्या पढ़ लिया, अष्टफलकीय संकुलों में स्प्लिटिंग कैसे होती है वो देख लिया, टेट्राहेड्रल संकुलों में कैसे होती है वो देख लिया, हमने C F S E calculate करना सीख लिया, कौन कौन से फैक्टर हैं जो सी एफ एस ई को प्रभावित करते हैं वो सब सीख लिया। बस अब बचा हुआ क्या है, बचा हुआ है समतल वर्गाकार संकुलों में डी कक्षकों का विपाटन। क्या बचा हुआ है? बचा हुआ है समतल वर्गाकार संकुलों में डी कक्षकों का डी कक्षकों का विपाटन, ठीक है। समतल वर्गाकार संकुलों में डी कक्षकों का विपाटन कैसे होता है देखते हैं, ठीक है, चलिए देखते हैं। शुरुआत करते हैं अष्टफलकीय संकुलों से। कहाँ से समझना कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे हम अष्टफलकीय संकुलों से, उनका एग्जाम्पल लेकर चलते हैं, ठीक है। ये है हमारा क्या है, अष्टफलकीय कॉम्प्लेक्स है, अष्टफलकीय संकुल है। अब हम क्या करेंगे, ये जो दो लिगेंड है अप और डाउन, जो तल के एक ऊपर होगा और एक कहाँ होगा, तल के नीचे, तो ये जो दो लिगेंड हैं, क्या होता है कि लिगेंड एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पर आकर रुक जाते हैं, एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पर आकर रुक जाते हैं, बिल्कुल मेटल के बहुत ज़्यादा करीब नहीं जा सकते, क्योंकि एक टाइम पर क्या होता है, लिगेंड और लिगेंड के बीच में क्या शुरू हो जाता है, प्रतिकर्षण शुरू हो जाता है। क्या शुरू हो जाता है, प्रतिकर्षण शुरू हो जाता है। और ये जो एक्सिस है ये कौन सी है, जेड एक्सिस है। कौन सी है, जेड एक्सिस। तो हमको करना क्या है कि हमको ये जो लिगेंड है इनको पकड़ना है, ऊपर और नीचे वाले लिगेंड हैं इनको पकड़ना है और इनको खींचना है, खींचना है, दूर करना है, यानी कि कुछ ऐसा करना है, लिगेंडों को दूर करना है मेटल से। तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा। जैसे ही हम इसे दूर करेंगे ये वाले बॉन्ड क्या हो जाएंगे, थोड़े से लंबे हो जाएंगे, है ना। खींच रहे हैं ना हमने, बॉन्डों को क्या करना शुरू किया, खींचना। ये दोनों बॉन्ड को पकड़ा, जेड एक्सिस के अलोंग खींच रहे हैं, दूर ले जा रहे हैं हम, किससे, मेटल से, मेटल से दूर ले जा रहे हैं। तो ये दोनों बॉन्ड क्या हो गए, लंबे हो गए। क्या हो गए ये दोनों बॉन्ड, लंबे। और ये जो संकुल बना, अब ये अष्टफलकीय नहीं है, ये कैसा है, विकृत अष्टफलकीय है। ये अष्टफलकीय ना होकर के अब कैसा रहेगा, विकृत अष्टफलकीय हो जाएगा। कैसा हो जाएगा? विकृत अष्टफलकीय। अब ये विकृति क्यों आई, ये बॉन्ड लंबे क्यों हुए, ये आपको पता चलेगा जब हम जैन टेलर विकृति पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? जैन टेलर विकृति। इसके जस्ट बाद पहले स्प्लिटिंग देखते हैं, उसके बाद हम समझेंगे जैन टेलर विकृति क्या होती है, ये बॉन्ड लंबे क्यों हुए। ठीक है, ये बॉन्ड लंबे हो गए और इसको टेट्रागोनल अवस्था भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? इंग्लिश में बोलते हैं इसको टेट्रागोनल। ठीक है, ये जो कॉम्प्लेक्स कहलाएगा कैसा कहलाएगा? टेट्रागोनल। हिंदी में बोलते हैं समद्विलंबाक्ष। समद्विलंबाक्ष यानी कि एक ही एक्सिस पर दो बॉन्ड क्या होंगे? लंबे होंगे। ठीक है, समद्विलंबाक्ष इंग्लिश में बोलते हैं टेट्रागोनल। आपको जो वर्ड अप्रोप्रिएट लगे आप यूज कर सकते हो। तो होगा क्या कि विकृति हुई। अब विकृति हुई तो यहाँ पर क्या होगा? लिगेंड दूर जा रहे हैं मेटल से। जब मेटल के पास आते हैं लिगेंड, जब अनंत दूरी से मेटल के पास आते हैं लिगेंड, तो क्या करते हैं? मेटल के इलेक्ट्रॉन और लिगेंड के इलेक्ट्रॉन एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं, तो डी ऑर्बिटल जो है वो दो भागों में टूट जाती है। अष्टफलकीय संकुलों में यही तो हुआ था। यहाँ हम दोनों का कंपैरेटिव स्टडी लेकर चलें तो साथ साथ दिखाते भी जाते हैं। ये था अष्टफलकीय संकुल। और अष्टफलकीय में क्या होता है हम जानते हैं, पांच डी ऑर्बिटल होती हैं, पांच डी ऑर्बिटल हैं, दिख रही है ना, पांचों डी ऑर्बिटल। जब मेटल, ये क्या है? मुक्त धातु आयन है। कैसा है? मुक्त धातु आयन है। ठीक है, जब लिगेंड इसके पास आएंगे तो ये क्या हो जाएगा? दो भागों में टूट जाएगा। ठीक है, और याद रखना ये मुक्त धातु आयन की कौन सी स्टेट है? एक्साइटेड स्टेट है, है ना। अगर पिछले लेक्चर में आपको याद हो जब हमने अष्टफलकीय के लिए विपाटन पढ़ाया था तो बोला था कि पहले मुक्त धातु आयन लिगेंड चारों तरफ से बराबर से आते हैं, तो ये पांचों डी ऑर्बिटल की एनर्जी क्या हो जाती है? बढ़ जाती है, ये एक्साइटेड स्टेट में चली जाती है। कहाँ चली जाती है? एक्साइटेड स्टेट, याद है ना। फिर एक्साइटेड स्टेट में इनका क्या होता है? विपाटन होता है। तो ये वही है, एक्साइटेड स्टेट ली है, ग्राउंड स्टेट को लेने का कोई मतलब है नहीं। तो डी ऑर्बिटल दो भागों में टूटेगी, एक तो होगा टी टू जी, क्या होगा? टी टू जी, और एक होता है हमारे पास ई जी। ठीक है, ये कौन सी होती है? D X square minus Y square, और ये होती है डी जेड स्क्वायर, और यहाँ पर होती है D X Y, D Y Z, D Z X. इस तरह से टूटता है। तो ये तो अष्टफलकीय संकुल के लिए थी। किसके लिए? अष्टफलकीय संकुल के लिए। अब क्या होता है कि मॉलिक्यूल के अंदर इलेक्ट्रॉन बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, जिसकी वजह से प्रतिकर्षण होना है। ठीक है, अब वो हम बाद में बताएंगे कैसे होता है प्रतिकर्षण, क्यों डी ऑर्बिटल टूटती है वो हम बाद में देखेंगे, लेकिन अभी समझिए क्या होता है, प्रतिकर्षण होता है, और प्रतिकर्षण होता है तो डी ऑर्बिटल दो भागों में टूट जाती है। अब हमने क्या किया, इस ये जो मॉलिक्यूल के अंदर ये जो क्या कहते हैं तनातनी हो रही है, ये बहुत ज़्यादा स्टिफ हो गया है, इसको दूर करने के लिए, मॉलिक्यूल रिलैक्स होने के लिए क्या करता है, डिवाइड होता है।
ठीक है, तो क्या होगी, यहाँ पर किसी तरह का विकृति आ रही है, वो हम बाद में एक्सप्लेन करेंगे जब जान टेलर डिस्टॉर्शन पढ़ेंगे। उसकी वजह से ये दोनों लिगेंड क्या हो जाते हैं, मेटल से दूर हो जाते हैं। जेड एक्सिस के अलोंग मेटल से क्या हो जाते हैं, दूर हो जाते हैं। और अगर मेटल से दूर जा रहे हैं, जब लिगेंड मेटल के पास आते हैं तो इलेक्ट्रॉन की प्रतिकर्षण की वजह से एनर्जी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, है ना, एनर्जी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। लेकिन अब तो लिगेंड क्या कर रहे हैं, दूर जा रहे हैं, और दूर जा रहे हैं तो मेटल के इलेक्ट्रॉन और लिगेंड के इलेक्ट्रॉन के बीच जो प्रतिकर्षण हो रहा था अब वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और अगर प्रतिकर्षण कम होगा तो एनर्जी भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। लेकिन सारे के सारे डी ऑर्बिटल की एनर्जी कम नहीं होगी, केवल कौन से डी ऑर्बिटल की एनर्जी कम होगी, ये कौन सी एक्सिस थी, जेड एक्सिस। कौन सी एक्सिस है ये, जेड एक्सिस है। यानी कि लिगेंड दूर जा रहा है धातु से, कौन सी एक्सिस के अलोंग, जेड एक्सिस के अलोंग जा रहा है। यानी कि उन डी ऑर्बिटलों की एनर्जी कम होगी जिनमें जेड एक्सिस का भाग होगा, है ना, जिसमें जेड एक्सिस का अंश उपस्थित होगा, है ना। क्योंकि लिगेंड जो है कौन सी एक्सिस से दूर जा रहे हैं, जेड एक्सिस से जा रहे हैं ना, तो प्रतिकर्षण भी कौन सी एक्सिस पर कम होगा, जेड एक्सिस पर। यानी कि डी ऑर्बिटल की, डी में जो पाँच डी ऑर्बिटल होती हैं, अगर जिस जिस ऑर्बिटल के अंदर जेड का अंश होगा उनकी एनर्जी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ठीक है, अब ये लिगेंड क्या हो गए, दूर हो गए, दूर हो गए तो यहाँ पर जो लिगेंड लिगेंड के बीच प्रतिकर्षण लग रहा था, लिगेंड लिगेंड के बीच प्रतिकर्षण लग रहा था, अब वो क्या हो गया, कम हो गया। और प्रतिकर्षण कम होगा तो ये लिगेंड क्या हो जाएँगे, मेटल के और पास आ जाएँगे। और ये वाले अगर मेटल के और पास आ गए तो ये कौन सा प्लेन है, ये होगा एक्स और ये होगी कौन सी, वाई एक्सिस। तो कौन सा तल है, एक्स वाई प्लेन। यहाँ पर ये जो रहता है ये कौन सा प्लेन रहता है, एक्स वाई प्लेन रहता है ना। तो एक्स वाई प्लेन में क्या होगा, लिगेंड पास आ रहे हैं तो उन डी ऑर्बिटल की एनर्जी बढ़ जाएगी जिसमें एक्स और वाई का अंश होगा, है ना। तो यहाँ पर क्या होगा, जिन ऑर्बिटल्स में, क्योंकि ये लिगेंड पास आ गए मेटल के और कौन सी एक्सिस पर है, एक्स और वाई प्लेन में है, एक्स और वाई तल में है, तो उन डी ऑर्बिटल्स की एनर्जी तो बढ़ जाएगी जिनमें एक्स और वाई का अंश होगा, ठीक है। और उन डी ऑर्बिटल की एनर्जी कम हो जाएगी जिनमें किसका अंश होगा, जेड का अंश होगा, क्योंकि लिगेंड जेड एक्सिस से कहाँ जा रहे हैं, दूर जा रहे हैं, ठीक है। तो अब क्या होगा कि यहाँ पर जो ऑक्टाहेड्रल में हमको प्राप्त हुई थी टी टू जी और ई जी, टी टू जी और ई जी, यहाँ पर क्या था टी टू जी ई जी में तीन डी ऑर्बिटल ऐसी हैं जिनकी एनर्जी एक समान है, यानी डीजनरेट है। यहाँ पर दो डी ऑर्बिटल ऐसी हैं जिनकी एनर्जी एक समान है, यानी दोनों की दोनों क्या है, डीजनरेट है। अब ये डीजनरेसी ब्रेक हो जाएगी, क्या हो जाएगी, ब्रेक हो जाएगी, टूट जाएगी, यानी डी ऑर्बिटल फिर से टूटेगी। कैसे टूटेगी, अभी बताया, जेड एक्सिस के अलोंग लिगेंड दूर जा रहे हैं तो प्रतिकर्षण कम हो रहा है, प्रतिकर्षण कम होगा तो एनर्जी घट जाएगी, कौन सी, उन डी ऑर्बिटल्स की जिनमें जेड आ रहा हो। तो क्या होगा, फिर से डी ऑर्बिटल दो भागों में टूटेगी, डी जेड स्क्वायर की एनर्जी क्या हो जाएगी, ये क्या है डी जेड स्क्वायर, इसकी एनर्जी हो जाएगी कम, और ये D X square minus Y square, X Y plane में तो लिगेंड पास में आ रहे हैं और पास में आ रहे हैं तो इनकी एनर्जी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो यहाँ पर लिख दिया D X square minus Y square, इसकी एनर्जी क्या हो गई, बढ़ गई, इसकी एनर्जी कम हो गई। ऐसे ही यहाँ पर ये भी तो टूटेंगी, इनमें भी तो डीजनरेसी आई है, ठीक है, इनकी भी तो डीजनरेसी ब्रेक होगी। तो यहाँ पर भी तीन तरह की एक्स ऑर्बिटल्स हैं, एक में तो है एक्स वाई और एक में है और दो ऐसी हैं जिनमें जेड उपस्थित है। तो जो जेड उपस्थित है उनकी एनर्जी तो होगी कम और जिसमें एक्स एक्स और वाई उपस्थित है उसकी एनर्जी क्या होगी, ज़्यादा। तो फिर से इनको भी तोड़ दो, ऊपर आ जाएगी कौन सी, डी एक्स वाई, और नीचे चली जाएंगी दो, कौन कौन सी, एक तो डी वाई जेड और डी जेड एक्स। सॉरी, समझ में आया यहाँ पर क्या हुआ? तो ये डी ऑर्बिटल की स्प्लिटिंग है किसके अंदर, टेट्रागोनल के अंदर। तो पहले तो ऑक्टाहेड्रल, ऑक्टाहेड्रल से क्या बने, टेट्रागोनल बने। टेट्रागोनल क्यों हुआ? क्योंकि मॉलिक्यूल के अंदर कुछ रिजिडिटी आ गई थी जिसकी वजह से प्रतिकर्षण बहुत ज़्यादा हो रहा था, इसकी एनर्जी बहुत हाई जा रही थी। उस एनर्जी को कम करने के लिए, सिमेट्री को लाने के लिए जो जेड एक्सिस है वहाँ से लिगेंड क्या हो गए, दूर चले गए। दूर चले गए तो जेड एक्सिस से लगने वाला प्रतिकर्षण कम हो गया और प्रतिकर्षण कम हुआ तो उन डी ऑर्बिटल्स की एनर्जी भी कम हो गई जिनमें जेड का अंश था, जिनमें जेड का अंश था, ठीक है। जैसे ही जेड एक्सिस से लिगेंड दूर गए, ये तो पास में आ गए और इनके पास में होने से उन डी ऑर्बिटल्स की एनर्जी बढ़ गई जिनमें एक्स और वाई का अंश था, तो ये एक्स और वाई वाले की एनर्जी बढ़ गई, बढ़ गई, ठीक है। अब क्या होगा, एक पॉइंट ऐसा आएगा कि हम ये लिगेंड खींचते जाएं, खींचते जाएं, खींचते जाएं, खींचते जाएं, कब तक खींचेंगे? एक पॉइंट तो ऐसा आएगा कि बॉन्ड क्या होंगे, टूट जाएंगे। एक पॉइंट ऐसा आएगा कि सारे के सारे बॉन्ड जो होंगे, सॉरी सारे तो नहीं, जिन बॉन्ड को हम खींच रहे हैं, दूर ले जा रहे हैं धातु आयन से, ऐसे पकड़ के खींच रहे थे लिगेंड को, ठीक है, ऐसे खींच रहे थे, एक पॉइंट ऐसा आएगा कि ये बॉन्ड टूट जाएंगे और अलग हो जाएंगे। तो क्या होगा, मेटल केवल ऐसा रह जाएगा, एम एल एल एल, और इसी को तो बोलते हैं हम समतल वर्गाकार। यानी कि फाइनली मॉलिक्यूल कैसा बन जाएगा, समतल वर्गाकार। यानी डीजनरेसी ब्रेक होते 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 होते, यानी लिगेंड इतने ज़्यादा दूर हो गए, इतने ज़्यादा दूर हो गए कि फाइनली ये बॉन्ड इतना लंबा हो गया कि टूट जाता है। कब तक खींचेंगे, कब तक दूर ले जाएंगे? एक पॉइंट तो ऐसा आएगा कि इन दोनों के बीच में जो अट्रैक्शन था वो कम हो जाएगा, खत्म हो जाएगा और बॉन्ड जो है वो बिल्कुल गायब हो जाएगा, टूट जाएगा। तभी किसका निर्माण होता है, समतल वर्गाकार। यानी कि अगर हम बॉन्ड को बिल्कुल हटा दें जेड एक्सिस से तो क्या बन जाते हैं, समतल वर्गाकार संकुलों का निर्माण होता है, है ना। अब यहाँ पर तो मौजूद थे ना जेड एक्सिस पे, तो थोड़ा बहुत तो प्रतिकर्षण रहेगा क्योंकि बॉन्ड पूरी तरह से टूटा तो नहीं है, अभी भी बॉन्ड बना हुआ है और बॉन्ड बना हुआ है तो मेटल के साथ प्रतिकर्षण रहेगा, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पर जैसे ही पहुंचे, अब तो बॉन्ड पूरी तरह से टूट गया, यानी कि जेड एक्सिस से जो भी प्रतिकर्षण लग रहा था वो पूरी तरह से क्या हो गया, खत्म हो गया। और अगर प्रतिकर्षण खत्म हो गया, यहाँ पर फिर भी थोड़ा बहुत प्रतिकर्षण होगा, लेकिन इस केस में जेड एक्सिस पर कोई भी प्रतिकर्षण नहीं होगा क्योंकि कोई लिगेंड है ही नहीं जेड एक्सिस पर, कोई लिगेंड है ही नहीं जेड एक्सिस पर, तो प्रतिकर्षण होगा ही नहीं। और प्रतिकर्षण होगा नहीं तो उन डी ऑर्बिटल्स की एनर्जी और नीचे आ जाएगी जिनमें जेड एक्सिस का भाग था, क्योंकि लिगेंड हट गए जेड एक्सिस से, प्रतिकर्षण जो लग रहा था वो बिल्कुल हट गया, और जब प्रतिकर्षण बचा ही नहीं तो डी ऑर्बिटल्स की एनर्जी और कम हो जाएगी जिनमें जेड एक्सिस का अंश आ रहा होगा। यानी कि आगे क्या होगा, ये जो डी ऑर्बिटल है ये और ज़्यादा नीचे चली जाएंगी। जैसे ही ये संकुल बनेगा तो ये डी ऑर्बिटल क्या चली जाएंगी, और ज़्यादा नीचे चली गई, क्योंकि डी जेड स्क्वायर कहाँ आ गई, नीचे आ गई। क्यों? क्योंकि जेड एक्सिस से जो प्रतिकर्षण लग रहा था वो बिल्कुल खत्म हो गया। ठीक है, ये वाली ऑर्बिटल क्या होंगी, और ज़्यादा ऊपर चली जाएंगी, और ज़्यादा ऊपर चली जाएंगी, D X square minus Y square. क्यों चली जाएंगी और ज़्यादा ऊपर? अब जेड एक्सिस पर जो लिगेंड थे यहाँ पर तो भी थोड़ा बहुत प्रतिकर्षण होगा, लेकिन अब तो कोई प्रतिकर्षण बचा ही नहीं जेड एक्सिस से, तो ये लिगेंड होंगे वो मेटल के और पास आ जाएंगे, और लिगेंड मेटल के और पास आएंगे तो एनर्जी प्रतिकर्षण बढ़ेगा, प्रतिकर्षण बढ़ेगा तो एनर्जी बढ़ेगी। कौन सी, ये कौन सा प्लेन था, एक्स वाई प्लेन, तो उन डी ऑर्बिटल्स की एनर्जी बढ़ेगी जिनमें एक्स और वाई का अंश होगा, इसीलिए जिनमें एक्स और वाई का अंश है उनकी एनर्जी और बढ़ गई, जिनमें जेड का अंश था उनकी एनर्जी और घट गई। ठीक है, ऐसा ही यहाँ होगा। इसकी एनर्जी क्या होगी, इसमें एक्स और वाई का अंश है तो इसकी एनर्जी भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। कौन सा है ये, डी एक्स वाई, एक्स और वाई का अंश है तो इसकी एनर्जी जो है बढ़ जाएगी, और जिसमें जेड का अंश है उनकी एनर्जी और घट जाएगी, यानी कि इनकी एनर्जी और घट गई, इनकी एनर्जी क्या चली जाएगी, और नीचे चली जाएगी। तो ये आ जाएंगे, थोड़ा ऐसे बनाऊं, D X Z D Y Z, तो इनकी एनर्जी क्या हो जाएगी, और घट जाएगी, इनकी एनर्जी और घट जाएगी। ये आ जाएंगी D Y Z D Y Z D Z X. ठीक है, तो इस तरह से स्प्लिटिंग होती है। ठीक है, अब ये जो स्प्लिटिंग डायग्राम प्राप्त हुआ यहाँ से, यहाँ से लेके यहाँ तक, ये किसके लिए है, ये वाला जो डायग्राम है स्प्लिटिंग डायग्राम डी ऑर्बिटल का है, ये किसके लिए है, ये है समतल वर्गाकार संकुलों के लिए। किसके लिए है, समतल वर्गाकार संकुलों के लिए। यानी कि समतल वर्गाकार संकुलों में z axis पर कोई लिगेंड नहीं होता, इसलिए z axis पर से लगने वाला प्रतिकर्षण भी हट जाता है। और d x square minus y square, और जो d orbital है जो कि पहले अष्टफलकीय संकुल में केवल दो भागों में टूटी थी, टेट्रागोनल में चार भागों में टूटी थी, और यहाँ पर भी कितने भागों में, चार भागों में टूटी हुई है, बस एनर्जी का डिफरेंस ज़्यादा हो गया है। X square minus y square की एनर्जी बढ़ गई है, एक्स वाई की भी एनर्जी बढ़ गई है, डी जेड स्क्वायर की एनर्जी कम हो गई है, और डी वाई जेड और जेड की एनर्जी भी कम हो गई है। तो ये जो स्प्लिटिंग डायग्राम प्राप्त होता है किसके लिए प्राप्त होता है हमें, अष्ट ओ सॉरी समतल वर्गाकार संकुलों के लिए। किसके लिए प्राप्त होता है, समतल वर्गाकार संकुलों के लिए। तो इस तरह से डी ऑर्बिटल की स्प्लिटिंग होती है समतल वर्गाकार संकुलों में। नोट कीजिए, नोट कीजिए जल्दी से।
ठीक है, अगर यहाँ से हम एक चीज देखें, ये अष्टफलकीय संकुल में थी, ये डेल्टा ओ थी, अष्टफलकीय संकुल में डी ऑर्बिटल दो भागों में टूटी है ना, टी टू जी और ई जी। यहाँ पर गैप कम है और यहाँ पर गैप क्या है, बहुत ज़्यादा है, है ना। इसलिए हम इसका मतलब जो समतल वर्गाकार संकुलों की सी एफ एस सी होगी यानी डेल्टा, डेल्टा होगी वो अष्टफलकीय से बड़ी होगी। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि delta S P, delta S P का मतलब समतल वर्गाकार संकुलों की सी एफ एस सी ज़्यादा होती है किससे, डेल्टा ओ से, अष्टफलकीय संकुलों की सी एफ एस सी से ज़्यादा होती है। और डेल्टा एस पी कितनी होती है, डेल्टा एस पी होती है 1.3 डेल्टा ओ। कितनी बड़ी होती है, 1.3 डेल्टा ओ, यानी डेल्टा ओ से 1.3 गुना बड़ी होती है। कौन, डेल्टा एस पी। तो ये रिलेशन याद रखिएगा, ठीक है, नोट कीजिए जल्दी से, आगे चलते हैं फिर। इनको समझ में नहीं आया वो लेक्चर को बार बार रिवाइंड करके देखें, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि मैं सामने तो नहीं हूँ समझाने के लिए। आगे चलते हैं। अब लास्ट टॉपिक बचा है इसके अंदर, वो है जैन टेलर विकृति। क्या बचा हुआ है, जैन टेलर विकृति। देख लेते हैं क्या होती है जैन टेलर विकृति। Jahn Teller distortion, Jahn Teller distortion जिसे बोलते हो तुम हिंदी में जॉन टेलर विकृति, ठीक है। क्या है ये जॉन टेलर विकृति? ये जो समतल वर्गाकार संकुल आप लोगों ने पढ़े थे, ठीक है, ये जो अभी समतल वर्गाकार संकुल आप लोगों ने जब पढ़े थे उसमें एक लाइन और ऐड कर लेना कि ज़्यादातर जो समतल वर्गाकार संकुल होते हैं वो डी एट मेटल्स द्वारा बनते हैं। डी एट मेटल्स द्वारा मतलब ऐसे मेटल जिनकी बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, डी एट कौन कौन से होते हैं, या तो निकल होगा, या तो प्लेटिनम होगा, या तो फिर प्लेटिनम। तो ज़्यादातर जो समतल वर्गाकार संकुल बनते हैं वो या तो निकल से बनते हैं, या प्लेटिनम से बनते हैं, या तो फिर प्लेटिनम से बनते हैं, डी एट अवस्था में बनते हैं, ठीक है। और हम जैन टेलर डिस्टॉर्शन को यहीं से समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। क्या होता है जैन टेलर विकृति? डी ऑर्बिटल दो भागों में टूटी थी, है ना, कौन सी, एक तो टी टू जी थी और एक ई जी थी। हम ऐसा लेके चल रहे हैं, ठीक है, अष्टफलकीय संकुलों में लेके चल रहे हैं। एक तो था टी टू जी सेट और एक था ई जी सेट। अब इसमें आठ इलेक्ट्रॉन भरने हैं, भरिए एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये हो गए आठ।
चलिए दूसरी तरीके से, पहले सिंपल तरीके से समझते हैं, फिर ये यहाँ से एक्सप्लेन करेंगे आपको। जैन टेलर विकृति होती क्या है और क्यों उत्पन्न होती है? तो ये जो जैन टेलर विकृति है, इलेक्ट्रॉनों के असमान वितरण के कारण उत्पन्न होती है। किसके कारण? जब इलेक्ट्रॉन असमान वितरित होते हैं, ठीक है, टी टू जी में और ई जी में। टी टू जी में अगर असमान तरीके से वितरित हैं तो जो जैन टेलर डिस्टॉर्शन होगा वो कम होगा, लेकिन अगर ई जी में असमान तरीके से वितरित हैं तो ये जैन टेलर डिस्टॉर्शन होगा ज़्यादा होगा। इसीलिए मैंने अभी रोक दिया, हम समझेंगे उनको आगे, ठीक है। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि ये क्यों उत्पन्न होती है। तो हम लिख सकते हैं डी कक्षकों में, डी कक्षकों में इलेक्ट्रॉन्स के असमान वितरण के कारण, डी कक्षकों में इलेक्ट्रॉन्स के असमान वितरण के कारण क्या उत्पन्न होती है? जैन टेलर विकृति उत्पन्न होती है। यानी कि जब इलेक्ट्रॉन्स का वितरण असमान होगा, असमान का मतलब हम बारी-बारी से सभी के लिए देख लेते हैं, डी वन से लेकर डी टेन तक के लिए देख लेते हैं कि कहाँ पर होगी और कहाँ पर नहीं होगी, और जहाँ पर होगी तो क्यों होगी वो हम बाद में एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। पहले देख लेते हैं। सबसे पहले हम लें D one, D one octahedral किसकी बात कर रहे हैं? अष्टफलकीय संकुलों की बात कर रहे हैं, क्योंकि जो विकृति होती है वो अष्टफलकीय संकुलों में होती है, चतुष्फलकीय और समतल वर्गाकार के अंदर नहीं होती जॉन टेलर विकृति। क्यों नहीं होती? क्योंकि वहाँ तो चार ही लिगेंड हैं, तो वो और बहुत एक दूसरे से बहुत दूर दूर होते हैं, तो वहाँ पर डीजनरेसी ब्रेक होने का सवाल है ही नहीं, ठीक है। तो उनमें नहीं होती, केवल किसमें होती है? अष्टफलकीय संकुलों में होती है। तो हम सबसे पहले लेते हैं डी वन, ठीक है। हम जानते हैं डी ऑर्बिटल दो भागों में टूटेगी, एक होगा टी टू जी और एक होगा हमारे पास ई जी। डी वन रहेगा तो टी टू जी में एक इलेक्ट्रॉन है, और ये क्या कहलाएगा? असमान वितरण, इलेक्ट्रॉन का असमान वितरण। समान वितरण कब होगा? जब या तो तीनों में एक एक इलेक्ट्रॉन हो, तीनों में एक एक इलेक्ट्रॉन हो तो समान वितरण है, या तो फिर तीनों में कितने हो, दो दो इलेक्ट्रॉन हो, तब समान है। लेकिन ऐसा तो नहीं है, कितने इलेक्ट्रॉन है? केवल एक है, और एक है तो असमान वितरण है। असमान वितरण है मतलब ये यहाँ भी जा सकता है, ये यहाँ भी जा सकता है, तीनों की एनर्जी सेम ही तो है, तो इसका मतलब यहाँ पर जैन टेलर डिस्टॉर्शन होगा, यहाँ पर जैन टेलर डिस्टॉर्शन होगा। डी टू की बात करें तो ये ई जी, ये टी टू जी, दो इलेक्ट्रॉन भर दिए। अब भी वितरण जो है असमान है, कैसा है? असमान है, तो यहाँ पर भी जैन टेलर विकृति होगी, है ना। डी थ्री की बात करें टी टू जी और ई जी ठीक है, एक, दो, तीन। अब वितरण कैसा है? समान हो गया। तीनों ऑर्बिटल्स के अंदर एक एक इलेक्ट्रॉन है समान रूप से वितरित। तो यहाँ पर जैन टेलर विकृति नहीं होगी, यहाँ पर नहीं होगी। डी फोर की बात करें, ठीक है, डी फोर में अब दो केस आ जाते हैं, एक होता है हाई स्पिन और एक होगा लो स्पिन। तो पहले हाई स्पिन की बात करेंगे, तो डी ऑर्बिटल टूटेगी टी टू जी और ई जी में, चार भरेंगे तो एक दो तीन, और चौथा हाई स्पिन है तो इलेक्ट्रॉन ऊपर ना जाकर कहाँ आ जाएगा? नीचे पेयर हो जाएगा। सॉरी, इलेक्ट्रॉन नीचे ना जाकर कहाँ चला जाएगा? ऊपर चला जाएगा, क्योंकि क्या है, हाई स्पिन है। हाई स्पिन के अंदर ये स्प्लिटिंग जो होती है वो कम होती है और पेयरिंग एनर्जी जो होगी वो ज़्यादा होती है, इसलिए इलेक्ट्रॉन पेयर होने की वजह कहाँ चला जाता है? ऊपर। अब अगर हम देखें यहाँ तो समान वितरण है, लेकिन यहाँ पर वितरण कैसा है? असमान है। इसका मतलब यहाँ पर जैन टेलर विकृति होगी, ठीक है। अगर डी फोर लो स्पिन की बात करें, अगर लो स्पिन बने तो क्या होगा? लो स्पिन में टी टू जी और ई जी, एक दो तीन। अब इलेक्ट्रॉन ऊपर नहीं जा सकता क्योंकि ये गैप बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन नीचे ही पेयर हो जाता है। अब भी वितरण कैसा है? असमान है। इसका मतलब यहाँ पर भी जैन टेलर विकृति होगी, हाई स्पिन में भी होगी और लो स्पिन में भी होगी, ठीक है। डी फाइव की बात करते हैं, डी फाइव हाई स्पिन देखते हैं सबसे पहले, टी टू जी और ई जी। हाई स्पिन है तो इलेक्ट्रॉन पेयर तो होंगे नहीं, वन टू थ्री पेयर तो होगा नहीं, कहाँ जाएगा? फोर और फाइव। अब हम यहाँ देखें समान वितरण है, यहाँ पर तीन इलेक्ट्रॉन समान रूप से वितरित हैं, यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन समान रूप से वितरित हैं, तो यहाँ पर समान वितरण हो रहा है, इसलिए यहाँ पर जैन टेलर विकृति नहीं होगी, ठीक है, नहीं होगी। अगर लो स्पिन की बात करें, डी फाइव लो स्पिन की बात करें, ठीक है, तो यहाँ पर अब इलेक्ट्रॉन ऊपर नहीं जाएंगे, एक दो तीन, अब ऊपर ना जाकर के इलेक्ट्रॉन कहाँ पेयर हो जाएंगे? नीचे ही पेयर हो जाएंगे। जिनको हाई स्पिन और लो स्पिन नहीं पता वो पिछले लेक्चर्स जाकर देखें, वहाँ पर अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है कि हाई स्पिन क्या होते हैं और लो स्पिन क्या होते हैं। अब यहाँ पर देखें क्या इलेक्ट्रॉनों का वितरण समान है? नहीं है। इसका मतलब यहाँ पर जैन टेलर विकृति होगी क्योंकि वितरण समान नहीं है, कैसा है? असमान वितरण है, और जहाँ पर भी असमान वितरण होता है वहां पर विकृति होती है। डी सिक्स की बात करें, डी सिक्स पहले देखते हैं high spin, one two three, ठीक है, हाई स्पिन होगा तो फोर फाइव और ये हो गया सिक्स। यहाँ पर वितरण कैसा है? समान है, लेकिन यहाँ पर वितरण कैसा है? असमान है, और असमान है तो यहाँ पर जैन टेलर विकृति होगी, ठीक है। डी सिक्स लो स्पिन की बात करें तो क्या होगा? टी टू जी और ई जी, ठीक है, ई जी और टी टू जी में टूटेगी, लो स्पिन है तो कोई भी इलेक्ट्रॉन ऊपर नहीं जाएगा, वन टू थ्री, तीनों ही इलेक्ट्रॉन, छः के छः इलेक्ट्रॉन कहाँ? नीचे ही पेयर हो जाएंगे, और अगर नीचे पेयर हो गए तो इनका वितरण कैसा है? समान है, और अगर वितरण समान है तो यहाँ पर जैन टेलर विकृति नहीं होगी, ठीक है। अगर हम बात करें डी सेवन की, डी सेवन हाई स्पिन की तो one two three four five six seven. यहाँ पर भी वितरण कैसा है? असमान। इसका मतलब यहाँ पर भी विकृति होगी। सॉरी। और अगर डी सेवन लो स्पिन की बात करें, लो स्पिन में क्या होगा? One two three four five six और ये सेवन। यहाँ तो वितरण समान है, लेकिन ऊपर कैसा है? असमान। और असमान होने की वजह से यहाँ पर भी विकृति होगी। इसके बाद केस आता है किसका? डी एट का। और डी एट में तो हाई स्पिन और लो स्पिन होते नहीं है, है ना। चाहे हाई स्पिन ले लें चाहे लो स्पिन, इलेक्ट्रॉन सेम तरीके से भरे जाएंगे। तो one two three four five six seven eight, चाहे तो हाई स्पिन लें चाहे तो लो स्पिन, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यही प्राप्त होगा। और यहाँ पर देखें तो यहाँ पर भी समान रूप से वितरित है और ऊपर देखें तो ऊपर भी समान रूप से वितरित है, है ना। तो यहाँ पर जैन टेलर विकृति जो होगी वो नहीं होगी। डी एट संकुलों में जैन टेलर विकृति नहीं होगी, ठीक है। डी नाइन की बात करें, डी नाइन की बात करें तो one two three four five six seven eight और नाइन्थ इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा? ऊपर। यहाँ तो समान है लेकिन अब यहाँ पर क्या हो गया? असमान हो गया, है ना, असमान वितरण हो गया। और असमान वितरण होगा तो विकृति होगी, विकृति होगी। और लास्ट बचा है हमारे पास डी टेन, ठीक है। और डी टेन में तो हम जानते ही हैं सारी की सारी ऑर्बिटल्स क्या होंगी? पूरी तरीके से भरी हुई होंगी और पूरी तरीके से भरी हुई हैं, इसका मतलब यहाँ पर वितरण कैसा है? समान है। और समान है तो यहाँ पर विकृति नहीं होगी। तो इसका मतलब पहले हमने देखा है जॉन टेलर विकृति होती क्यों है? इलेक्ट्रॉनों के असमान वितरण की वजह से, है ना। और अगर वितरण समान है, सभी डी ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉनों का वितरण समान है तो वहां पर जैन टेलर विकृति नहीं होगी। और अगर असमान वितरण है तो विकृति होगी। अब समान कहाँ हो सकता है? यहाँ तो तीनों में एक एक इलेक्ट्रॉन हो, ठीक है। यहाँ पर क्या है? समान वितरण है, तीनों में एक एक इलेक्ट्रॉन है तो यहाँ पर विकृति नहीं हुई, ठीक है। अगर इसकी बात करें, यहाँ पर, यहाँ पर भी समान वितरण है, यहाँ पर एक एक इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर कितने हैं? दो दो, दो इलेक्ट्रॉन है, दोनों समान रूप से भरी हुई हैं, तो यहाँ पर भी विकृति नहीं होगी। यहाँ की बात करें तो यहाँ पर टी टू जी पूरी तरीके से भरे हुए हैं, तो यहाँ पर वितरण कैसा है? समान, तो यहाँ पर भी विकृति नहीं हुई। डी टेन की बात करें, सारे डी ऑर्बिटल पूरी तरीके से भरे हुए हैं, इसलिए यहाँ पर भी विकृति नहीं हुई। डी एट की बात करें, यहाँ छह इलेक्ट्रॉन है, समान तरीके से भरे हुए हैं, यहाँ पर भी क्या है? दो इलेक्ट्रॉन है, ये दोनों भी क्या है? समान तरीके से भरे हुए हैं, इसका मतलब यहाँ पर भी विकृति नहीं होगी। तो ये हमने देखा कि जैन टेलर विकृति कहाँ पर होगी और कहाँ पर नहीं। पहले जल्दी से नोट कीजिए, फिर आगे देखते हैं, आगे चलते हैं।
ठीक है, तो ये जो जैन टेलर विकृति होती है दो तरीके की होती है। जैन टेलर विकृति, जैन टेलर डिस्टॉर्शन दो तरीके का होता है। कितने तरीके की होती है? दो प्रकार की होती है। हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि अगर ज़्यादा डिटेल में जाएंगे तो जॉन टेलर विकृति को डिटेल में पढ़ने के लिए कम से कम पाँच या छः लेक्चर चाहिए केवल जॉन टेलर विकृति को समझने के लिए। तो हम केवल इंट्रोडक्शन इंट्रोडक्शन मतलब ऊपर ऊपर से देखेंगे। जब आप हायर classes में चले जाएंगे एमएससी एमएससी तो वहाँ आप डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है, तो हम ऊपर से देख रहे हैं। दो प्रकार की होती है, एक होती है जेड आउट, क्या होती है? जेड आउट, और दूसरी होती है जेड इन। एक होती है जेड आउट और एक होती है जेड इन। जैसे अभी अभी आपने देखा था ना, हम क्या कर रहे थे, लिगेंडों को जेड से दूर ले जा रहे थे, यानी कि इसको बोलते हैं जेड आउट। अगर हम दूर ले जा रहे हैं तो इसको क्या बोलते हैं? जेड आउट। और अगर हम पास लेकर आ रहे हैं तो इसे क्या बोलते हैं? जेड इन। तो दो तरह की होती है, एक होती है जेड आउट और एक होती है जेड इन। जो जेड आउट होता है वहाँ पर मॉलिक्यूल क्या हो रहा है, बॉन्ड क्या हो रहा है, लंबे हो रहे हैं, यानी कि इलोंगेट हो रहे हैं। क्या हो रहे हैं? इलोंगेट हो रहे हैं। तो इसको बोलते हैं इलोंगेशन भी बोलते हैं इसे, क्या बोलते हैं? इलोंगेशन भी बोलते हैं इसे। जेड आउट में क्या होता है, बॉन्ड लंबे हो रहे हैं ना, दूर जा रहे हैं, लंबे हो रहे हैं, इलोंगेट हो रहे हैं। इलोंगेट का मतलब लंबे होना, तो लंबे हो रहे हैं, दूर जा रहे हैं, इसलिए इसको क्या बोलते हैं? इलोंगेशन भी बोलते हैं। और यहाँ पर जेड इन में क्या है, जेड इन में तो पास आ रहे हैं, पास आ रहे हैं तो बॉन्ड क्या हो रहे हैं, सिकुड़ रहे हैं, छोटे हो रहे हैं, और छोटे होने को बोलते हैं कंप्रेशन। क्या बोलते हैं? कंप्रेशन। ठीक है, तो जैन टेलर विकृति दो तरह की होगी, एक जेड आउट होती है और एक जेड इन। जेड आउट में क्या होता है, एलोंगेशन, बॉन्ड लंबे हो जाते हैं, और कंप्रेशन में क्या होता है, बॉन्ड छोटे हो जाते हैं। जैसा कि अभी अभी आपने देखा था किसमें, टेट्रागोनल में, वहाँ बॉन्ड क्या हो रहे थे, लंबे हो रहे थे। वहाँ पर क्या हो रहा था, इसका मतलब वहाँ पर क्या हो रही होगी, वहाँ पर हो रही होगी जैन टेलर विकृति, जिसकी वजह से वो दो बॉन्ड जेड एक्सिस पर क्या हो गए, लंबे हो गए। लंबे हो गए तो कौन सा जैन टेलर विकृति हो रही होगी उनमें, जेड आउट डिस्टॉर्शन हो रहा होगा। ठीक है, और एक चीज़ और नोट कीजिएगा कि यदि इलेक्ट्रॉनों के, ऐसे लिखें, ईजी कक्षकों में टी टू जी और ईजी बनते थे ना, तो अगर ईजी सेट, ईजी सेट के कक्षकों में असमान वितरण होने से, होने से, असमान वितरण होने से जैन टेलर विकृति, विकृति बहुत अधिक पाई जाती है।
बहुत अधिक पाई जाती है। ठीक है, ये नोट करके लिख लीजिएगा कि दो तरह की, और अभी हमने सभी में देखा, कुछ में टी टू जी के अंदर असमान वितरण था, किसी में क्या था ई जी के अंदर। तो अगर हम दोनों की कंपैरिजन करें, दोनों की कंपैरिजन करें, एक में टी टू जी में असमान वितरण है और एक में है ई जी में, और हम देखें कि किसमें विकृति ज़्यादा होगी, तो जहाँ पर भी ईजी ऑर्बिटल के अंदर असमान वितरण होगा वहाँ पर जैन टेलर विकृति बहुत ज़्यादा होगी, है ना। याद रखिएगा, नोट करके लिख लीजिएगा कि अगर ईजी ऑर्बिटल के अंदर इलेक्ट्रॉनों का वितरण असमान है तो वहाँ पर जैन टेलर विकृति बहुत ज़्यादा होगी, है ना। टी टू जी के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा होगी। टी टू जी में असमान वितरण है तो विकृति होगी लेकिन कम होगी, लेकिन अगर ईजी में असमान वितरण है तो विकृति क्या होगी, ज़्यादा होगी। डी ऑर्बिटल में बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ जाएगा, ठीक है, ठीक है। तो ये होता है ये, और ये जो जैन टेलर डिस्टॉर्शन है ये भी दो तरह का होता है, एक होता है स्टैटिक और ये होता है डायनामिक। एक तो होता है जेड आउट और जेड इन, ठीक है, और एक होता है स्टैटिक और डायनामिक। तो जो स्टैटिक जैन टेलर डिस्टॉर्शन होता है वो ये होता है ईजी वाला, ठीक है। अगर ईजी सेट के, ईजी सेट के कक्षकों में इलेक्ट्रॉनों का असमान वितरण है तो जैन टेलर बहुत ज़्यादा होगा, और इसको क्या बोलते हैं, स्टैटिक जैन टेलर डिस्टॉर्शन। क्या बोलते हैं, स्टैटिक जैन टेलर डिस्टॉर्शन। और अगर टी टू जी में है तो जैन टेलर डिस्टॉर्शन कम होगा, इसको क्या बोलते हैं, डायनामिक। एक होता है स्टैटिक और एक होता है डायनामिक, ऐसे समझ सकते हैं। या फिर आपको कभी हायर classes में जाएंगे तो वहाँ देखोगे आप कि मॉलिक्यूल पहले जैन टेलर डिस्टॉर्शन प्रति नहीं शो कर रहा था, लेकिन टेम्परेचर की वजह से शो करने लग गया, तो उसको बोलते हैं डायनामिक जैन टेलर डिस्टॉर्शन। क्या बोलते हैं, डायनामिक जैन टेलर डिस्टॉर्शन। तो ये दो, इसमें भी दो क्ला का क्या कहते हैं कैटेगरी आती है, स्टैटिक और डायनामिक। वो आप कभी हायर में जाओगे तब पढ़ोगे। अभी तो आपके काम का क्या है, केवल जेड आउट और जेड इन, ठीक है। जेड आउट में क्या होगा, जेड आउट में क्या होगा, और ये हम कब की बात कर रहे हैं, हम तब की बात कर रहे हैं जब ईजी के अंदर इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो क्या है, बहुत ज़्यादा है, है ना। तो जेड आउट में क्या होगा, मान लो डी ऑर्बिटल दो भागों में टूटी थी ना, एक टी टू जी था, टी टू जी था और एक क्या था, ई जी था। ये क्या है, टी टू जी और ये क्या है, ई जी। और जेड आउट को हम अभी अभी देख चुके हैं समतल वर्गाकार में, है ना। क्या कर रहे थे हम, जेड एक्सिस से बॉन्ड को दूर ले जा रहे थे, है ना, बॉन्ड दूर ले जा रहे थे। और जब बॉन्ड दूर जाएगा जेड एक्सिस से, तो जेड एक्सिस से लगने वाला प्रतिकर्षण भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। और उन डी ऑर्बिटल्स की energy D X Y, D Y Z, D Z X, ठीक है, एक होती है D X square minus Y square और एक होती है डी जेड स्क्वायर। तो जेड एक्सिस से बॉन्ड दूर जा रहे हैं, जैसा कि अभी भी समझाया था, तो प्रतिकर्षण कम हो रहा है, कौन सी एक्सिस से, जेड एक्सिस से। तो उन डी ऑर्बिटल्स की एनर्जी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, जिनमें जेड कंपोनेंट उपस्थित है। तो अगर जेड आउट हो रहा है, इलोंगेशन हो रहा है, तो यहाँ पर डी ऑर्बिटल दो भागों में फिर से टूट जाएगी। यहाँ पर X square minus Y square की एनर्जी बढ़ जाएगी और डी जेड स्क्वायर की एनर्जी कम हो जाएगी। तो डी जेड स्क्वायर कम हो गई और D X square minus Y square की बढ़ गई, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पर भी होगा, ये भी दो भागों में बढ़ जाएंगे, जिनमें एक्स वाई होगा उनकी एनर्जी बढ़ जाएगी और जिनमें जेड एक्सिस का कंपोनेंट होगा उनकी एनर्जी क्या हो जाएगी, कम, D Y Z D Z X. तो ये होता है विकृति की वजह से डी ऑर्बिटल। अब जैन टेलर विकृति है, पहले तो हमने देखा कहाँ पर होगी, और अगर उनमें है तो क्या होगा कि डी ऑर्बिटल दोबारा से टूट जाएंगी। पहले तो ऑक्टाहेड्रल में दो पार्ट में टूटी, टी टू जी और ई जी, और अगर उनके अंदर इलेक्ट्रॉन भरने की वजह से किसी तरह के असमान वितरण आ रहा है तो उनके अंदर क्या होगी, जैन टेलर विकृति उत्पन्न होगी और उस विकृति की वजह से डी ऑर्बिटल दोबारा से टूट जाएगी। पहले दो भागों में टूटी, फिर दोबारा टूट गई। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉनों के असमान वितरण था जिसकी वजह से प्रतिकर्षण बहुत ज़्यादा हो रहा था मॉलिक्यूल के अंदर। उस प्रतिकर्षण को कम करने के लिए, सिमेट्री को लोअर करने के लिए, अपनी एनर्जी को कम करने के लिए डी ऑर्बिटल फिर से टूट जाती है और इस तरह से टूटती है। अगर क्या हो रहा है, जेड आउट डिस्टॉर्शन हो रहा है। क्या हो रहा है, जेड आउट, यानी कि अगर लिगेंड जेड एक्सिस से दूर जा रहे हैं। लेकिन अगर लिगेंड जेड एक्सिस से पास आ रहे हैं तो क्या होगा, तो जस्ट इसका अपोजिट हो जाएगा, है ना। डी ऑर्बिटल दो भागों में टूटती है, एक तो होता है टी टू जी और एक E G, D X Y, D Y Z, D Z X, D X square minus Y square, और एक होती है हमारे पास डी जेड स्क्वायर, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या होगा समझिए, अब क्या हो रहा है, जेड इन हो रहा है। इसमें क्या कर रहे थे हम, जेड से दूर ले जा रहे थे, लेकिन अब हम लिगेंडों को क्या कर रहे हैं, जेड पर पास ला रहे हैं, पास ला रहे हैं धातु के। और जब लिगेंड जेड एक्सिस से धातु के पास आएंगे तो क्या होगा कि प्रतिकर्षण बढ़ेगा। लिगेंड पास आ रहे हैं ना धातु के, तो प्रतिकर्षण बढ़ेगा, और प्रतिकर्षण बढ़ेगा तो एनर्जी भी क्या होगी, बढ़ेगी। और एनर्जी किसकी बढ़ेगी, कौन सी एक्सिस से पास आ रहे हैं, जेड एक्सिस से पास आ रहे हैं, तो कौन सी डी ऑर्बिटल की एनर्जी बढ़ेगी, जिनमें जेड एक्सिस का अंश होगा। यानी कि इस बार डी जेड स्क्वायर क्या हो जाएगी, हाई एनर्जी की हो जाएगी, D Z square high energy की हो जाएगी, और D X square minus Y square क्या हो जाएगी, लो एनर्जी की हो जाएगी। ऐसे ही यहाँ पर भी दो भागों में टूटेंगी। इस बार जिसमें जेड का कंपोनेंट है वो हो जाएंगी हाई एनर्जी की, डी एक्स वाई एक्स जेड और डी वाई जेड, और जिसमें एक्स वाई है वो हो जाएंगी कम एनर्जी की, ठीक है। तो जैन टेलर डिस्टॉर्शन दो तरीके का हो सकता है, एक तो जेड आउट, जब जेड से प्रतिकर्षण कम हो रहा है तो एनर्जी गिर जाती है जेड वाली डी ऑर्बिटल की, तो जेड वाली डी ऑर्बिटल्स की एनर्जी क्या हो गई, कम हो गई। लेकिन अगर लिगेंड जेड एक्सिस से पास आ रहा है तो प्रतिकर्षण बढ़ता है, और प्रतिकर्षण बढ़ने से जिनमें जेड आ रहा है उन डी ऑर्बिटल्स की एनर्जी भी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। तो अगर जेड आउट हो रहा है, अगर जेड आउट हो रहा है तो डी ऑर्बिटल इस तरीके से टूटेगी, अगर जेड आउट विकृति हो रही है तो डी ऑर्बिटल इस तरीके से टूटेगी, और अगर जेड इन विकृति हो रही है तो डी ऑर्बिटल इस तरीके से टूटेगी। और एक बात और नोट कर लीजिएगा कि हमेशा मॉलिक्यूल के अंदर हम इलोंगेशन समझ कर चलते हैं, क्योंकि इलोंगेशन जब होता है तो प्रतिकर्षण क्या हो रहा है, कम हो रहा है, लेकिन जब कंप्रेशन होता है तो प्रतिकर्षण क्या होता है, बढ़ता है, और प्रतिकर्षण बढ़ेगा तो एनर्जी बढ़ेगी, और एनर्जी बढ़ेगी तो मॉलिक्यूल क्या हो जाएगा, अनस्टेबल। तो हम हमेशा किसको प्रेफर करते हैं कि कंप्रेशन की तुलना में इलोंगेशन हमेशा प्रेफर होता है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि जेड आउट की प्रेफरेंस ज़्यादा होती है किससे? जेड इन से, यानी कि जेड आउट मोर स्टेबल है। ये क्या होता है? अधिक स्थायी है। जेड आउट वाली कंडीशन क्या होती है? अधिक स्थायी होती है। और जेड इन वाली कंडीशन कैसी होती है? अस्थायी। कम स्थायी लिखने की बजाय क्या लिख सकते हैं? अस्थायी होती है। तो अगर जेड इन हो रहा है तो ये अस्थायी कंडीशन है, लेकिन अगर जेड आउट हो रहा है तो ये एक स्थायी कंडीशन है। इसलिए हम मॉलिक्यूल के अंदर कंप्रेशन की बजाय ज़्यादातर क्या लेकर चलते हैं? इलोंगेशन। कि हम समझते हैं कि एक मॉलिक्यूल क्या रहना चाहेगा, स्टेबल अवस्था में रहना चाहेगा। और स्टेबल कब होगा? जब उसमें जेड आउट विकृति हो रही होगी। तो हम हमेशा क्या लेकर चलते हैं? जेड आउट विकृति लेकर चलते हैं, यानी कि इस तरह की स्प्लिटिंग को लेकर चलते हैं। तो ये था जैन टेलर विकृति, ठीक है। अब इस चैप्टर में ये जो इस यूनिट का ये जो चैप्टर था ये यहाँ पर फिनिश होता है। अब इस चैप्टर में कुछ नहीं है, अब तो दूसरा चैप्टर शुरू होगा और वो शायद मैं नहीं कराऊंगी क्योंकि इतना अगर चैप्टर कराऊंगी तो फिर कैसे यूनिट्स कंप्लीट हो पाएंगी। तो ये वाली यूनिट मेरी तरफ से तो कंप्लीट ही समझिए, एक चैप्टर पूरा हो चुका है। आपको भी एक ही चैप्टर करने की ज़रूरत है, आप ही एक ही चैप्टर याद करोगे ना, सारे तो नहीं। और अगर आपको अगर आपको दूसरा चैप्टर भी पढ़ना है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, तो फिर मैं इसका दूसरा चैप्टर शुरू करूँगी, ठीक है। Thank you, note कीजिए।